दोस्तों, tatkal ticket बुक किया और हो गई जेल। लोग tatkal ticket बुक कराने के लिए रेलवे स्टेशन पर नहीं, इसकी दुकान पर लाइन लगाया करते थे। दोस्तों, कहाँ का मामला है, क्या मामला है, इसी के बारे में आज हम बात करेंगे। तो ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा, आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल होगा और कुछ नई जानकारी मिलेगी। आगे बढ़ने से पहले प्यार भरा रिक्वेस्ट, अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक और ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, रेल टिकट की कालाबाजारी के खिलाफ आरपीएफ की कार्रवाई में एक ऐसा टिकट दलाल पकड़ा गया जिसने अब तक एक करोड़ से अधिक मूल्य के अवैध टिकट का कारोबार किया है। ये दलाल 30 से अधिक अलग-अलग लोगों की आईडी बनाकर आईआरसीटीसी की वेबसाइट से टिकट बनाता था। टिकट जल्दी बने इसके लिए वो प्रतिबंधित सॉफ्टवेयर का भी इस्तेमाल करता था, जिसके कारण उसके यहाँ टिकट बनाने वालों की लंबी लाइन लगी रहती थी। इसके ग्राहकों में छपरा के साथ साथ सीवान जिले के लोग भी शामिल थे। दोस्तों, ये मामला छपरा का है। रसूलपुर थाना क्षेत्र इलाके में इस टिकट दलाल की चर्चा इस कदर थी कि लोग रेलवे स्टेशन के बजाय इसके यहाँ टिकट बनवाने के लिए लाइन लगाते थे। इसकी छोटी सी दुकान से धड़ल्ले से tatkal ticket बन रहे थे, जिसकी जानकारी रेलवे को मिल गई। रेलवे ने जाल बिछाकर इस टिकट दलाल को गिरफ्तार किया। इसके पास से कई लोगों के रेल टिकट भी बरामद किए गए। दोस्तों, इसके पास से 30 पर्सनल आईडी बरामद की गई, साथ ही साथ 13 tatkal ticket बरामद किए गए, जिसकी कीमत बाईस हजार नौ सौ तीस रुपए थी और साथ ही साथ एक लाख उनतालीस हजार चार सौ नौ रुपए के टिकट बरामद किए गए। एक कंप्यूटर, दो प्रिंटर, दो मोबाइल और साथ ही साथ तेरह हजार रुपए नकद भी बरामद किए गए। अगर सॉफ्टवेयर की बात कर लें तो नेक्सस और हाइपर नाम के सॉफ्टवेयर से ये tatkal ticket बनाया करता था, जिसके अंदर 4 पीएनआर और 6 पीएनआर और 8 पीएनआर एक साथ लगा करके ये tatkal ticket बुक किया करता था। अब ये पकड़ा गया है, इसको जेल हो गई है दोस्तों। तो ऐसा काम आप भी कभी मत करिएगा कि आप भी कभी पकड़े जाए, क्योंकि tatkal ticket अगर आप सेल करेंगे तो आपके ऊपर भारी जुर्माना लग सकता है, साथ ही साथ आपको जेल जाने का सामना भी करना पड़ सकता है। तो ऐसा काम बिल्कुल भी मत करिएगा। ये इंफॉर्मेशन आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ऐसी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन पाने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन आए सबसे पहले वो आप तक पहुंच सके। Thank you so much for watching.